बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Hour में। मेरा नाम है शुभेंदु पांडे। GAMBHIR को लेकर एक नया खुलासा हुआ है। खुलासा ऐसा कि कूल रहने वाले MS DHONI भी GAMBHIR की वजह से परेशान हो गए थे। वजह क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक Sports Hour को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। और हमारे जो बाकी के प्लेटफॉर्म हो गए, चाहे वो इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर हो गया या फिर फेसबुक हो गया, अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज जुड़ जाइए। दरअसल अब आते हैं खबर पर। दरअसल सोशल मीडिया से लेकर हर न्यूज प्लेटफॉर्म पर आजकल GAUTAM GAMBHIR के किस्से तैर रहे हैं। वजह विराट कोहली से लड़ाई, रजत शर्मा से ट्विटर युद्ध और इनका एग्रेसिव नेचर भी है। लेकिन जब आप GAMBHIR के कारनामों का जिक्र करते हो तो MS DHONI को आप नहीं भुला सकते, क्योंकि गाहे बगाहे MS DHONI को लेकर GAMBHIR के विचार जो हैं वो भी खुलकर सामने आते रहते हैं। इसी को लेकर इरफान पठान ने एक नया खुलासा किया है, क्योंकि जो बीता जो पिछला मुकाबला था सीएसके और एलएसजी का, वहां पर बारिश की वजह से मुकाबला तो नहीं हो पाया था, लेकिन उस मुकाबले के दौरान इरफान पठान ने जो खुलासा किया वो अपने आप में एक खबर जरूर बन गई। खुलासा ऐसा कि GAMBHIR की चाल ने धोनी को ऐसे परेशानी में डाल दिया था। इरफान पठान ने कहा कि एलएसजी और सीएसके के मैच के दौरान कहा कि जब GAMBHIR केकेआर के कप्तान थे तो वह धोनी की ईगो से खेल गए थे। GAMBHIR इकलौते ऐसे शख्स रहे हैं जो सालों तक धोनी से धोनी को परेशान करते रहे, धोनी के साथ खेलते रहे। GAMBHIR की रणनीति का जिक्र करते हुए पठान ने कहा कि धोनी के खिलाफ गौतम ने बेहतरीन फील्ड सेटिंग से उन्हें परेशान कर दिया था। ये कहानी तब की है दो हज़ार सोलह की, जब केकेआर और पुणे वॉरियर्स के बीच मुकाबला खेला गया था। दरअसल सीएसके जब बैन थी उस समय पुणे वॉरियर्स की टीम भी मुकाबला खेलती थी, जहां पर पूरे अधिकतर आप देखा जाए सीएसके बहुत सीएसके के बहुत सारे खिलाड़ी पुणे वॉरियर्स का हिस्सा थे। उस घटना का जिक्र करते हुए इरफान पठान ने कहा कि जब GAMBHIR ने धोनी को परेशान करने के लिए किसी टेस्ट मैच जैसी फील्डिंग लगा दी थी। अभी भी अगर आप देखें तो जब जब सीएसके और एलएसजी का मुकाबला होता है तो वहां पर कहीं ना कहीं आपको इस तरीके की ये वाली जो हाईलाइट होती है कि धोनी के सामने जब आप टेस्ट मैच वाली फील्डिंग की जो हाईलाइट है आपको अक्सर देखने को मिल जाती है। उस मैच में धोनी तब बैटिंग के लिए आए थे जब पुणे की टीम का स्कोर था वो चौहत्तर रनों पर चार विकेट हो गया था। ऐसे में GAMBHIR ने हालात का फायदा उठाते हुए धोनी के इर्द गिर्द तकरीबन जो चार फील्डर तैनात कर दिए थे, वहां पर साकिब अल हसन, सूर्य कुमार यादव और यूसुफ पठान को नजदीकी फील्डर के रूप में तैनात कर दिया। धोनी को बिल्कुल भी जगह नहीं देना चाहते थे GAUTAM GAMBHIR. और कहीं ना कहीं देखिए कई बार इस चालाकियों के लिए GAMBHIR को भी अगर आप देखें क्रेडिट भी जाता है। आपने देखा केकेआर को उन्होंने दो बार चैंपियन भी बनाया है। GAMBHIR जानते थे कि हालिया सालों में स्पिन के खिलाफ धोनी जो धोनी की समस्या रही है, उतनी अच्छी बल्लेबाजी वहां नहीं कर पाते, तो उसी का फायदा उठाया और टेस्ट मैच जैसी वहां पर फील्डिंग लगा दी। उस मैच में धोनी स्पिनर के खिलाफ चौबीस गेंदों पर सिर्फ आठ रन ही बना पाए थे और मुकाबले में केकेआर जो है उसको जीत मिली थी। और कहीं ना कहीं उस मुकाबले से MS DHONI भी परेशान थे, क्योंकि आप देखिए टेस्ट टी ट्वेंटी मुकाबला हो और आपके सामने आसपास टेस्ट मैचों वाली फील्डिंग लगा दी जाए तो कहीं ना कहीं आप आ, बल्लेबाज के ईगो को भी आप जो पिछला जो आपका जो विपक्षी कप्तान है वो आपके ईगो को भी चैलेंज करता है। तो वही कारनामा वहां पर GAUTAM GAMBHIR ने किया था जिसका उनको फायदा हुआ था और इसका खुलासा इस आईपीएल में वहां पर इरफान पठान ने किया जो उस समय खुद पुणे टीम का हिस्सा थी। बाकी हमने देखा है कि लगातार जब इस तरीके की बातें होती रहती है, कई बार MS DHONI को लेकर जिस तरीके से GAUTAM GAMBHIR भी खुलकर आ जाते हैं, वर्ल्ड कप की उनकी जो पारी रही है कई बार उसको भी जोड़कर देखा जाता है कि ऐसा लगता है GAMBHIR को कि शायद जो क्रेडिट है वो MS DHONI को ज़्यादा मिल गया और वहां पर GAMBHIR को कम मिला। तो ये सारी अपनी वजह रही है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप बात कर लीजिए इस फील्ड प्लेसमेंट की तो वहां पर तारीफ भी बनती है कि आपने जिस तरीके से एज ए वहां पर कप्तानी की। तो ये था वो खुलासा जिसको लेकर कहीं ना कहीं MS DHONI भी परेशानी में थे। लेकिन लगातार आपको Sports Hour पर अपडेट मिलती रहेंगी, चाहे वो रेसलिंग की खबर हो या फिर चाहे क्रिकेट की खबर हो, लगातार हम आपको अपडेट दे रहे हैं। बाकी आईपीएल के आज के मुकाबलों को लेकर भी आप जुड़िएगा, राजस्थान और गुजरात के बीच मुकाबला खेला जाएगा और बाकी हम शाम को आपके साथ जुड़ते हैं चार बजे भी, तो वहां पर भी आप जुड़िएगा। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।